अब हम पढ़ेंगे चतुर्भुज के विशिष्ट प्रकार। हमने दो प्रकार पढ़े हैं, पहला था उत्तल चतुर्भुज और अवतल चतुर्भुज। उत्तल चतुर्भुज में चतुर्भुज का जो प्रत्येक अंतःकोण होता है वो एक सौ अस्सी अंश से कम होता है और उन्हीं को हम ज्यामितीय गणित के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो इसके प्रमुख प्रकार जो हैं वो निम्नलिखित हैं। देखते हैं समलंब चतुर्भुज के बारे में। तो समलंब चतुर्भुज ऐसा चतुर्भुज होता है जिसकी सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर हो, समलंब कहलाता है। तो देखो इसमें ये आपका चित्र बना हुआ है, ये क्या है, समलंब चतुर्भुज है। इसमें जो आमने सामने की दो भुजाएँ हैं ये समांतर होनी चाहिए, केवल एक युग्म समांतर हो, ये सी कंडीशन दी गई है। बाकी कोई भी कोण चाहे जैसा हो, बस दो जो रेखाएँ हैं आपकी आमने सामने की कम से कम वो बराबर होनी चाहिए, समांतर होनी चाहिए। नेक्स्ट है इसका देखो क्षेत्रफल देखेंगे। क्षेत्रफल आपका दिया गया है कि क्षेत्रफल ए प्लस सी बटे दो गुणे एच। तो ए आपका क्या है, ए है पहली भुजा जो आपकी समांतर है सम्मुख भुजा की, पहली भुजा ए हो जाएगी, दूसरी भुजा आपकी सी हो जाएगी। तो जो समांतर भुजाएँ हैं उनका योग करके आधा कर देना है और गुणे इसकी ऊंचाई, यानी कि दो समांतर जो रेखाएँ हैं आपकी उनके बीच की दूरी, तो उनकी बीच की दूरी ऊंचाई कहलाती है। तो ऊंचाई और गुणे समांतर रेखाओं का योग बटे दो, इतना कर देंगे तो क्या है, क्षेत्रफल आपका हो जाएगा। परिमाप की बात करेंगे तो परिमाप क्या है, इसमें जो है चारों भुजाएँ बराबर कोई नहीं होती, सब असमान भुजाएँ होती हैं, इसलिए इसमें परिमाप आपका जब चारों भुजाएँ आपको मालूम होंगी तभी निकाल सकते हैं। तो A plus B plus C plus D है ना, इसमें चारों भुजाएँ क्या है, चारों भुजाओं का योग आपका परिमाप हो जाएगा। इसी प्रकार से देखेंगे ये दूसरा वाला चित्र देखो दिया गया है, इसमें क्या है, ऊपर की और नीचे की समांतर रेखाएँ हैं, इसमें देखो दाएँ बाएँ की समांतर रेखाएँ हैं, तो कोई एक युग्म जो है समांतर होना चाहिए तो वो समलंब होता है, कोण चाहे जैसा हो। दूसरा है समांतर चतुर्भुज। अब ये समांतर चतुर्भुज क्या होता है कि समांतर चतुर्भुज भी एक समलंब ही है। क्या है, समलंब ही है। समांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजाओं के दोनों युग्म बराबर होते हैं। उसमें क्या था, समांतर भुजाओं का एक युग्म समांतर था और इसमें दोनों युग्म क्या है, समांतर होने चाहिए, तभी वो क्या है, समांतर चतुर्भुज कहलाएगा। इसमें देखो ऊपर की भुजा नीचे की भुजा से क्या है, समांतर है कि समांतर है, दाएँ की भुजा बाएँ की भुजा से समांतर है, है ना। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये क्या है, समांतर चतुर्भुज है। इसी प्रकार से इस वाले चित्र में देखो ये आमने सामने की भुजाएँ क्या हैं, समांतर हैं, तो इसलिए ये क्या है, समांतर चतुर्भुज है। और इसमें जो है हम क्षेत्रफल की बात करेंगे तो लंबाई गुणे चौड़ाई से काम चल जाएगा। लंबाई गुणे चौड़ाई कर दीजिए, ये इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। और परिमाप टू लंबाई प्लस चौड़ाई, ये बिल्कुल आयत के क्षेत्रफल की तरह से कार्य कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं।
इसके बाद है आयत का। तो आयत क्या होता है? आयत एक ऐसा समांतर चतुर्भुज है जिसका प्रत्येक कोण समकोण होता है और इसकी सम्मुख भुजाएँ समान होती हैं, यानी बराबर होती हैं। ठीक, तो सम्मुख भुजाओं की जो लंबाई होती है वो बराबर होती है और इसका प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है। यानी अंतः कोण की बात करें तो ये वाले कोण जो है क्या होते हैं, बराबर होते हैं और बराबर होते हैं और नब्बे अंश के होते हैं। ठीक, तो ये चीज़ें इसमें आ जाती हैं। प्रत्येक कोण नब्बे अंश का और प्रत्येक आमने सामने की जो भुजाएँ होती हैं वो बराबर होती हैं, सम्मुख भुजाएँ बराबर होती हैं। क्षेत्रफल इसका होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, एल इंटू बी, और परिमाप होता है दो लंबाई प्लस चौड़ाई, है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट पर। चौथा पॉइंट है आपका सम चतुर्भुज। अब सम चतुर्भुज क्या होता है? ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएँ बराबर होती हैं, यानी चारों भुजाएँ आपकी क्या है, बराबर हैं, तो आपका क्या होगा, सम चतुर्भुज होगा। चारों भुजाएँ समांतर, चारों भुजाएँ समान होती हैं और समांतर तो बात करें, समांतर दो भुजाएँ सम्मुख भुजाएँ समांतर होंगी, है ना। इसमें देखो क्षेत्रफल की बात करेंगे तो क्षेत्रफल है विकर्णों का गुणनफल और बटे दो। अगर इसमें विकर्ण दिए गए हैं, विकर्ण क्या होते हैं, सम्मुख शीर्षों को मिलाने वाली रेखा, विकर्ण जो होते हैं उनका गुणनफल कर दीजिए और दो से भाग कर दीजिए, तो वही आपका क्या है, क्षेत्रफल आ जाएगा। और परिमाप फोर ए होता है, इसमें चारों भुजाएँ समान होती हैं तो परिमाप आपका चार गुणे भुजा हो जाएगा सम चतुर्भुज में। इसके बाद है वर्ग। वर्ग एक ऐसा चतुर्भुज है जिसका प्रत्येक, जिसकी प्रत्येक भुजा, यहाँ पर जिसकी, जिसकी प्रत्येक भुजा समान तथा प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है वो वर्ग कहलाता है ना। प्रत्येक कोण नब्बे अंश का और प्रत्येक भुजा समान होती है तो वो वर्ग कहलाता है। और वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर यानी भुजा गुणे भुजा, और परिमाप भुजा चार गुणे भुजा होता है। तो इस प्रकार से ये आपको छह प्रकार के चतुर्भुज के बारे में जानकारी हो गई है। अब पढ़ते हैं प्रश्नावली दस ए। प्रश्नावली दस ए आपकी दी गई है। इसमें एक चित्र बना हुआ है और चित्र के बाद इसमें जो है कुछ क्वेश्चन लिखे गए हैं और उन क्वेश्चनों को जवाब देना है इस चित्र को देखते हुए, है ना, देख करके इसके आंसर देना है। कितनी भुजाएँ हैं, तो कोई भी चतुर्भुज होता है उसमें चार भुजाएँ होती है तो आपको चार लिख देना है। कितने अंतः कोण हैं, अंतः कोण जो अंदर वाले कोण होते हैं उनकी बात कर रहा है, तो चार अंतः कोण होते हैं, चार आंतरिक कोण होते हैं, तो उनको चार यहाँ पर इसका चार आंसर आपको लिख देना है। सम्मुख कोणों के युग्म कितने होते हैं, तो सम्मुख कोण, अब जैसे सम्मुख कोण कौन कौन से हो जाएँगे, तो सम्मुख सामने सामने वाले कोण, चाहे डी का जो सम्मुख कोण है वो बी हो जाएगा, तो एक युग, एक युग्म जो है तुम्हारा ये वाला हो गया। दूसरा युग्म ए का सम्मुख कोण सी हो जाएगा, तो दो युग्म आपके बन जाएंगे सम्मुख कोणों के, तो आपको दो यहाँ पर आंसर लिख देना है। इसके बाद है संलग्न भुजाओं के कितने जोड़े होते हैं। अब देखो संलग्न भुजाएं क्या होती हैं। संलग्न भुजाएं हमने बताया था कि जो एक दूसरे को टच करती हैं, छूती हैं या काटती हैं। जैसे ये वाली भुजा देखो, ए बी, ए बी भुजा जो है वो बी सी भुजा से टच कर रही है ना, तो टच वाला जो बिंदु होता है वो शीर्ष होता है, और जो टच बिंदु होती, जो रेखाएं होती हैं वो क्या होती हैं, वो आपकी संलग्न भुजाएं होती हैं। तो ए बी और बी सी संलग्न भुजाएं हो गई, तो एक युग्म ये हो गया। दूसरी हम बात करेंगे, देखो ए बी रेखा और ए डी रेखा, ये रेखा एक युग्म बना रही है, तो ये भी तो संलग्न रेखाएं हो जाएंगी। और तीसरी आपकी देखो ए डी और डी सी, ये आपकी संलग्न रेखाएं हो जाएंगी, संलग्न भुजाएं हो जाएंगी। और तीसरा युग्म तुम्हारा हो जाएगा, चौथा युग्म कि डी सी और बी सी, ये आपका हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको कितने संलग्न भुजाओं के युग्म जोड़े मिले, तो वो आपके चार जोड़े आपको मिल जाएंगे, चार जोड़े हो जाएंगे। इसी प्रकार से देखो ई नंबर क्वेश्चन दिया गया है, कितने विकर्ण होते हैं। तो कोई भी चतुर्भुज होता है उसमें दो विकर्ण होते हैं, क्योंकि जब चार, क्या चार आपके जब शीर्ष होंगे और सम्मुख शीर्षों से मिलाने वाली रेखा जो होती है वही आपकी क्या होती है, विकर्ण होती है। तो दो आपके विकर्ण हो जाएंगे, दो आपको लिख देना है इसमें। और एफ क्वेश्चन दिया गया है, क्या ए बी, क्या देखो क्या ए बी, तो ए बी आपका दिया गया है यहाँ पर, ये A B, B C, B C, C D, अब सी डी ये वाली रेखा है और D A, D A A रेखा है। इसमें से कोई विकर्ण है, तो इसमें से कोई विकर्ण नहीं है, तो आपको लिख देना नहीं, कोई विकर्ण नहीं है, आपको ये लिख देना है इसमें, क्योंकि विकर्ण तो होती है शीर्षों को मिलाने वाली रेखा है ना, और शीर्ष से तो मिला नहीं रही है कोई रेखा, तो विकर्ण आपके ए सी और डी ए बी डी हो जाएंगे, है ना। तो इसमें कोई नहीं होगा तो आपको नहीं लिख देना है। अगला क्वेश्चन है जी, कितने शीर्ष होते हैं, तो चतुर्भुज में चार शीर्ष होते हैं, आपको लिख देना है कितने होते हैं, चार। इसमें देखो डी है, सी है और बी है और आपका ए है, इतने आपके क्या है, शीर्ष हो गए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए।
अब ये कहाँ से करना है देखो, उपर्युक्त आकृति दस पॉइंट सत्रह के आधार पर अपनी अभ्यास पुस्तिका में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो ए नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि क्यों कहाँ पर स्थित है, तो यहाँ पर देख लेंगे चित्र में क्या है, क्यों आपका कहाँ पर है। तो क्यों दिया गया है अंतः क्षेत्र में, कहाँ है अंतः क्षेत्र। देखो अंतः क्षेत्र होता है किसी भी चतुर्भुज का आंतरिक भाग, यानी जो अंदर वाला भाग होता है वो अंतः क्षेत्र होता है। तो अंतः क्षेत्र में कौन कौन से बिंदु हैं आपके, देखो क्यों लिखा है और आर, ए क्यू और यस, क्यू और एस आपके क्या है अंतः क्षेत्र में है। और टी आपका क्या है, ये रेखा पर है, भुजा पर है, और आर बिंदु है ये बाहर है, यानी बाह्य क्षेत्र में स्थित है। तो आप यहाँ पर रिक्त स्थान की पूर्ति कर देंगे। देखो अब आपका हो जाएगा यहाँ सर क्यू जो है वो अंतः क्षेत्र में स्थित है, आपको अंतः लिख देना है। आर बाह्य क्षेत्र में स्थित है और जो टी बिंदु है वो आपका भुजा पर स्थित है, ये आपको लिख देना है। कहाँ पर है, भुजा पर। ये ना बाहर है ना अंदर है, ये भुजा पर स्थित है, तो आपको भुजा पर लिख देना है। अब अगला जो है तीन नंबर, इसमें भी क्या है, रिक्त स्थान की पूर्ति ही करना है। किसी चतुर्भुज ए बी सी डी से संबंधित निम्नलिखित कथनों में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। कोई चतुर्भुज है, है ना, तो कोई चतुर्भुज की बात करें ना, यही देख लेते हैं। तो ये वाला चतुर्भुज है, है ना, तो इसमें जो है सवाल देखो क्या दे रखे हैं, दो अब कामा डॉट डॉट शीर्षों को मिलाने से विकर्ण बनता है। तो दो सम्मुख शीर्ष जो आमने सामने के शीर्ष होते हैं उनको मिलाने से क्या बन जाता है, विकर्ण बन जाता है। तो दो सम्मुख भुजाओं को मिलाने पर, शीर्षों को मिलाने पर क्या है, विकर्ण बन जाता है। और बी वाला ऑप्शन देखो दिया गया है, क्वेश्चन है कि ए और सी को मिलाने से विकर्ण बनता है। तो थोड़ा सा चित्र में देखेंगे, देखो ए को सी से मिलाएँगे तब विकर्ण बनेगा, ए से सी को मिला देंगे तो क्या बनेगा, विकर्ण। वही आप डी से बी को मिलाओगे तब विकर्ण बनेगा, है ना। तो आपको ये दो विकर्ण बन जाएँगे। यहाँ देखा लिखा है कि बी वाला शीर्ष ए और सी को मिलाने पर विकर्ण बनता है। उसी प्रकार से सी वाला जो दिया गया है डी और बी को मिलाएँगे तब जाके ये विकर्ण बनेगा। दूसरा है डी नंबर क्वेश्चन दिया है कि चतुर्भुज का एक विकर्ण, एक विकर्ण इसे दो त्रिभुज में, त्रिभुजों में जो है विभाजित करता है। कह रहा चतुर्भुज का एक विकर्ण इसे यानी चतुर्भुज को त्रिभुज में विभाजित करता है, कितने, दो त्रिभुजों में। देखो कैसे, इधर देखो ये मान लो कि चतुर्भुज बना हुआ है, तो चतुर्भुज को अगर एक हम विकर्ण यहाँ से बना दे रहे हैं तो आपको दो त्रिभुज मिल जाएँगे। कितने, दो त्रिभुज। जैसे एक ये वाला त्रिभुज हो गया, त्रिभुज बी बी डी सी, ये त्रिभुज हो गया, और एक और त्रिभुज बनेगा ये वाला, है ना, बी ए डी। तो कोई भी विकर्ण जो होता है वो चतुर्भुज को दो त्रिभुजों में परिवर्तित कर देता है, दो त्रिभुज बना देता है, है ना।
विभाजित कर देता है। अब है क्वेश्चन नंबर चार, अपनी अभ्यास पुस्तिका में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसमें देखो कैसे आपको भरना है। लिखा है कि सम चतुर्भुज की चारों भुजाएँ बराबर होती हैं, तो ये सही बात है, आपको बराबर यहाँ पर भर देना है। क्या भरना है? बराबर। जो सम चतुर्भुज होता है इसकी चारों भुजाएँ बराबर होती हैं, लेकिन कोण पर कोई कंडीशन नहीं जाती है, कोण चाहे जितना हो चारों भुजाएँ बराबर होनी चाहिए, है ना। अब इसके बाद देखो, आयत के चारों कोण समकोण होते हैं, आयत के चारों कोण समकोण होते हैं, तो यहाँ पर चारों भर देना है। और वर्ग की चारों भुजाएँ बराबर और चारों कोण बराबर समकोण होते हैं, ये लिख देना है। वर्ग जो होता है, वर्ग में क्या होता है, चारों भुजाएँ बराबर होती हैं, चारों कोण क्या है आपके बराबर होते हैं। दिया देखो दिया गया इसमें आपको भर देना है सम्मुख। समलंब चतुर्भुज जो होता है उसकी सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होता है, ये समलंब में होता है, तो ये आपको इस प्रकार से भर देना है।